हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ राघव पटेल। दोस्तों, अब हम RTI के सेगमेंट में नई जानकारी लेकर आपके समक्ष आए हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है कि FIR के लिए RTI आवेदन का किस तरह से हम इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, FIR का मतलब होता है फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट। कई बार दोस्तों हम थाने वालों के ऊपर दबाव डलवा कर FIR तो दर्ज करवा लेते हैं, लेकिन उसके बाद में कोई कार्यवाही नहीं होती है। जांच अधिकारी यानी इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर सही से जांच नहीं करते हैं। दोस्तों, RTI में अब तो हाई कोर्ट का आदेश है कि आप केस डायरी भी मांग सकते हैं। और दोस्तों, गिरफ्तारी के समय जो क्या है डीजीपी के दिशा निर्देशों का पालन किया गया, ये भी आप पूछ सकते हैं। अधिकारी की जांच रिपोर्ट भी मांग सकते हैं कि उसने आपके आवेदन में जो प्रतिदिन की प्रगति रिपोर्ट है वह हमें उपलब्ध कराने का कष्ट करें। और सभी प्रकार के जो दस्तावेज हैं दोस्तों आपके FIR से जुड़े हुए, उन सबकी आप प्रमाणित प्रतिलिपियां मांग सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं FIR के लिए RTI आवेदन। अब लिखना है दोस्तों हमें जन सूचना अधिकारी यानी पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर को। आप सार्वजनिक प्राधिकरण का नाम, जैसे दोस्तों थाना है तो थाना इंचार्ज रहता है टीआई, एसपी को लिख सकते हैं, डीजीपी को लिख सकते हैं, आईजी को भी लिख सकते हैं, कमिश्नर को भी लिख सकते हैं। अब दोस्तों जिसके लिए भी आप लिख रहे हैं तो पूरा पता आपको यहाँ पर मेंशन करना बहुत ज़रूरी है और साथ में आप पिन कोड को भी लिख सकते हैं। अब दोस्तों इसके बाद शुरू होती है विषय। RTI अधिनियम 2005 की धारा 6(1 के तहत सूचना के लिए अनुरोध। दोस्तों RTI का जो सेक्शन है दोस्तों 6(1, उसके तहत ही हम आवेदन के लिए अनुरोध करते हैं। दोस्तों अब इसके बाद हमें शुरू करना है दोस्तों। महोदय, कृपया मुझे नीचे दी गई सूचना रिपोर्ट के संबंध में निम्नलिखित जानकारी प्रदान करें। दोस्तों जो भी आपकी FIR की कॉपी होगी उसका आपको विवरण यहाँ पर देना है, उसको संलग्न करना है। प्राथमिकी या जो भी शिकायत की आपकी संख्या है यानी FIR का जो नंबर होगा वो यहाँ पर आपको लिखना है। फिर शिकायतकर्ता जो भी है उस FIR का उसका नाम लिखना है दोस्तों। अभियुक्त का नाम, इसके बाद में अभियुक्त का नाम जो भी है वो आपको यहाँ पर मेंशन करना है। फिर शिकायत की तिथि यानी डेट, जो भी शिकायत की तारीख है जब आपने कंप्लेंट की थी वो आपको लिखना है। अब दोस्तों जिस पुलिस स्टेशन में आपने FIR दर्ज करवाई थी यहाँ पर उसका नाम आपको लिखना है। अब दोस्तों मांगी गई जानकारी का विवरण, फर्स्ट पॉइंट है, जैसा कि ऊपर बता गया, बताया गया है कि प्राथमिकी की प्रमाणित प्रति। इसके बाद दोस्तों उपरोक्त प्राथमिकी के संबंध में जो जांच पर आवधिक प्रगति रिपोर्ट की प्रमाणित प्रति के दस्तावेज हमें उपलब्ध कराने का कष्ट करें। यहाँ पर दोस्तों हमने जब FIR दर्ज की थी उसके बाद में जांच पर एक अवधि के बाद में जो भी प्रगति हुई, उसमें जो भी प्रगति हुई उसकी रिपोर्ट की प्रमाणित प्रतिलिपि के दस्तावेज हमें उपलब्ध कराने का कष्ट करें। सेकंड पॉइंट हो गया दोस्तों। अब हम बात करते हैं दोस्तों थर्ड पॉइंट की। कृपया मुझे उपरोक्त FIR के संबंध में मामले की जांच के लिए सौंपे गए जांच अधिकारी या फिर अधिकारियों का नाम बताएं, उनका पदनाम बताएं, उनके बैज नंबर बताएं, उनके कार्यालय का पता और फ़ोन नंबर उपलब्ध कराने का कष्ट करें। दोस्तों जो भी हमारी FIR होती है तो FIR के बाद में एक जांच अधिकारी होता है जो उसकी इन्वेस्टिगेशन करता है, जिसे आईओ यानी इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर भी बोलते हैं। तो उससे संबंधित ये आप सारी जानकारी मांग सकते हैं। अब दोस्तों फोर पॉइंट है केस डायरी की प्रमाणित प्रति, जिसमें उपरोक्त प्राथमिकी के संबंध में गिरफ्तार किए गए व्यक्तियों के नाम और उनकी गिरफ्तारी के कारणों का उल्लेख उल्लेख हो, वो हमें उपलब्ध कराने का कष्ट करें। दोस्तों केस डायरी आप ले सकते हैं। कई बार आपको मना करते हैं कि केस डायरी हम देंगे नहीं, क्योंकि एक्चुअल में दोस्तों हाई कोर्ट का यह आदेश है कि आप RTI में केस डायरी भी मांग सकते हैं। अब दोस्तों इसी में है कि जितने भी व्यक्ति गिरफ्तार किए गए हैं और उनके गिरफ्तारी के कारण हमें बताएं। कई बार अब दोस्तों हम बात करते हैं फाइव पॉइंट के बारे में। कृपया मुझे गिरफ्तार किए गए आरोपी के जितने भी दोस्त हैं या फिर उसके रिश्तेदार हैं, फिर अन्य व्यक्ति हैं का नाम हमें सूचित करें दोस्तों, ताकि इस तरह की गिरफ्तारी के बारे में पुलिस महानिदेशक द्वारा जासी जारी दिशा जो निर्देशों के अनुसार उनकी गिरफ्तारी और हिरासत के संबंध में माननीय द्वारा निर्धारित निर्देशों के अनुसार सूचित किया जा सके। भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने योगेंद्र कुमार बनाम यूपी राज्य के मामलों में ऐसा फैसला दोस्तों किया है। अब हम बात करते हैं दोस्तों सिक्स पॉइंट के बारे में कि यदि उपरोक्त प्राथमिकी संबंध में ऐसी कोई कार्यवाही नहीं की जाती है या फिर जो केस डायरी प्रविष्टि नहीं रखी जाती है तो कृपया मुझे जिम्मेदार अधिकारी या फिर अधिकारियों और कर्मचारियों के नाम बताएं। लेकिन गिरफ्तारी के संबंध में डायरी प्रविष्टि बनाए रखने के लिए कार्यवाही करने में विफल रहे। उपरोक्त प्राथमिकी में आरोपी की गिरफ्तारी के बारे में अपने करीबी दोस्त, रिश्तेदार, अन्य व्यक्तियों को सूचित करने में विफल रहे। दोस्तों कई बार क्या होता है, जो अधिकारी होते हैं, कर्मचारी होते हैं, उनकी जिम्मेदारी होती है कि वो केस डायरी प्रविष्ट करें, लेकिन एक समय सीमा होती है दोस्तों इसकी, लेकिन वो इस समय सीमा में केस डायरी को वहाँ पर कोर्ट में जमा नहीं करते हैं। तो अब दोस्तों हम बात करते हैं सेवन नंबर पॉइंट के बारे में। यदि अभियुक्त की गिरफ्तारी के बावजूद कोई केस डायरी प्रविष्टि उपलब्ध नहीं है तो कृपया मुझे माननीय उच्च न्यायालय द्वारा निर्धारित कानून के अनुसार पुलिस महानिदेशक राज्य द्वारा जारी परिपत्र की प्रमाणित प्रतिलिपि प्रदान करें। क्योंकि आप इसमें एक केस का हवाला दे सकते हैं दोस्तों, जोगिंदर कुमार बनाम यूपी राज्य के मामले में एक भारत सरकार के द्वारा यानी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा एक डिसीजन दिया गया था, उस फैसले का आप यहाँ पर जिक्र कर सकते हैं। अब दोस्तों आठ नंबर का पॉइंट है कि आरोपी की प्राथमिकी के संबंध में जाँच अधिकारी द्वारा तैयार की गई जाँच रिपोर्ट की प्रमाणित प्रतिलिपि के दस्तावेज हमें उपलब्ध कराने का कष्ट करें। दोस्तों प्राथमिकी संबंध में एक जाँच अधिकारी द्वारा रिपोर्ट तैयार की जाती है, आप उस रिपोर्ट की प्रमाणित प्रतिलिपि RTI में दोस्तों आप मांग सकते हैं। अब दोस्तों हम बात करते हैं पॉइंट नाइन के बारे में। तो अब दोस्तों कृपया मुझे जाँच के दौरान दर्ज जो भी जितने अभियुक्त हैं और गवाह रिकॉर्ड या फिर बयानों की जो प्रतिलिपि प्रदान करने का कष्ट करें, जिसके आधार पर जाँच अधिकारी द्वारा रिपोर्ट और निष्कर्ष निकाले गए थे। दोस्तों यहाँ पर क्या है, जाँच अधिकारी एक रिपोर्ट देता है निष्कर्ष निकालकर, जो भी गवाह बयान देते हैं उनके रिकॉर्ड होते हैं उसके आधार पर, तो आप वो भी RTI में मांग सकते हैं। अब दोस्तों हम बात करते हैं टेन पॉइंट के बारे में। यदि अभियुक्तों और गवाहों से पूछताछ नहीं की गई या उनके बयान दर्ज नहीं किए गए तो कृपया मुझे उन दस्तावेजों की प्रमाणित प्रतिलिपि प्रदान करें जिनके आधार पर जाँच अधिकारी ने जाँच के निष्कर्ष निकाले थे। दोस्तों अब ये पॉइंट बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि यदि अभियुक्तों के बयान नहीं हुई हैं, गवाहों से पूछताछ नहीं की है और इसके बाद भी आपने जाँच अधिकारी ने एक रिपोर्ट निष्कर्ष निकाल दी, तो आप इसके बारे में प्रमाणित प्रतिलिपि के दस्तावेज जो है उनसे मंगा सकते हैं। अब दोस्तों हम बात करते हैं पॉइंट नंबर ग्यारह के बारे में। दोस्तों आपके नियमों या नागरिक चार्टर या किसी अन्य दस्तावेजों की प्रमाणित प्रतिलिपि जो समय सीमा को दिनों की संख्या में निर्धारित करती है, जिसके द्वारा ऐसी शिकायत मामलों को आपके सार्वजनिक प्राधिकरण द्वारा निपटाया जाना चाहिए, जाँच होनी चाहिए, उनके समस्त दस्तावेज दोस्तों आप इसमें मांग सकते हैं। यहाँ पर आता है आवेदन शुल्क। तो आवेदन शुल्क हम क्या है दोस्तों, या तो हम कैश रूप में दस रुपये दे सकते हैं, या फिर आईपीओ संलग्न कर सकते हैं, पोस्टल ऑर्डर संलग्न कर सकते हैं, या फिर ऑनलाइन भी पे कर सकते हैं। तो ये बड़ा इशू नहीं है। अब दोस्तों एक और होता है इसमें, एक और आप मेंशन कर सकते हैं कि RTI अधिनियम की धारा छः तीन का प्रयोग कर यदि संबंधित विभाग में हमारा आवेदन भेजने का कष्ट करें। कई बार क्या होता है दोस्तों, हमारा आवेदन गलत विभाग में चला जाता है, तो हम RTI एक्ट के सेक्शन छः तीन का प्रयोग कर सकते हैं वहाँ पे। तो जो आवेदन है हमारा, हमें जिस जगह पे भेजना है वहाँ पर फिर उनकी ज़िम्मेदारी है कि वो वहाँ पर भेजें और उन्हें भी पाँच दिवस के अंदर ही उस आवेदन को वहाँ पर भेजना होगा। अब दोस्तों, जो भी हमें जानकारी चाहिए है वो हमारे पंजीकृत डाक द्वारा हमें हमारे पते पर भेजें। और इसके साथ ही दोस्तों, प्रथम अपीलीय अधिकारी का नाम और उसका पता ज़रूर बताने का कष्ट करें। इसके बाद है दोस्तों, हमें जो नॉर्मल जानकारी होती है, हमारा नाम प्रॉपर लिखना है, जो भी आपका नाम है पर आपका एड्रेस प्रॉपर लिखें, पिन कोड प्रॉपर लिखें और जो भी डेट है आपने जब आवेदन भेजा है उसको लिखें। ईमेल आईडी ज़रूर लिखें दोस्तों। कई बार क्या होता है, जानकारी हमें जो पत्राचार कर रहा है वो ईमेल के माध्यम से भी मंगा सकते हैं। और दोस्तों, ये जानकारी इंपॉर्टेंट इसलिए भी है क्योंकि आप कई बार पत्राचार होता है तो इसी पते पर होता है, तो ये जानकारी आपको प्रॉपर तरीके से और सही तरीके से देना है। आशा है दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों, वीडियो से रिलेटेड आपके कोई क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट करके बताएं। साथ ही दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।
इस बुक को आप अमेजन फ्लिपकार्ट से भी मंगा सकते हैं या हमारे नंबर पर व्हाट्सअप करके आप इस बुक को मंगा सकते हैं।